और इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें, एनडीए संसदीय दल की बैठक अब शुरू हो चुकी है। प्रधानमंत्री बैठक में पहुँच चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी एनडीए संसदीय दल को संबोधित करेंगे। आज कई ऐसे मुद्दे हैं सदन में, किस तरह से प्रधानमंत्री को अपना जवाब रखना है, किस तरह से विपक्ष को के सवालों का जवाब देना।
देखिए, बजट की तैयारियाँ जारी है और इस सिलसिले में आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने ट्रेड यूनियन के प्रतिनिधियों के साथ मुलाकात की।
EPS 95 pension धारकों की EPS pension को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी। EPS pension भोग के लिए अभी अभी की पाँच मिनट पहले की बड़ी खबर, न्यूनतम आपकी pension की बढ़ोतरी को लेकर मिली बड़ी खबर। पेंशनर्स ने किया भूख हड़ताल की ऐलान को लेकर, यानी कि बहुत बड़ा ऐलान यहाँ पर भूख हड़ताल की चेतावनी सरकार को जारी की गई और केंद्र सरकार को भी अल्टीमेट दिया गया। तो यहाँ पर क्या केंद्र सरकार अब आपकी pension को लेकर फैसला लेने वाली है? तो pension धारकों ने एक बार फिर से pension को लेकर यहाँ पर अपनी मांगों को तेज कर दिया, यानी कि सरकार को अल्टीमेट भी दे दिया गया है और सरकार को भूख हड़ताल की चेतावनी भी दी गई है। तो वैसे में यहाँ पर अब बजट के अंदर क्या pension धारकों की अब pension की राशि को बढ़ाया जाएगा या फिर नहीं, तो pension धारकों ने इस अल्टीमेट को लेकर आखिर क्या पूरा अपडेट जारी किया है, आइए इस अपडेट को विस्तार से जानते हैं और आपकी pension जुड़ी आज दिन भर की तमाम महत्वपूर्ण अपडेट है उनको भी जानते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर दबा दे ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलती रहे। जैसे कि बात करें आपकी pension को लेकर सेवानिवृत्ति निधि प्रबंधक यानी कि बात करें EPFO की, तो यानी pension योजना है उसके तहत जो आपकी मिनिमम एक हज़ार रुपये की pension मिलती है। अब pension धारक उनका यानी कि पिछले कुछ वर्षों से देखा जाए तो ये pension की राशि बढ़ाने को लेकर मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि आपकी pension को लेकर यहाँ पर आपको एक बार फिर से बड़ी राहत देखने को मिल सकती है, क्योंकि मंगलवार को आप सभी यानी कि पेंशनर से उनकी न्यूनतम pension को लेकर यानी कि मासिक pension को बढ़ाने को लेकर मांग को लेकर भूख हड़ताल पर जाने की pension धारकों ने एक बार सरकार को चेतावनी दी है। सरकार अगर बजट के अंदर pension धारक उनकी प्रमुख मांगों को लेकर अगर फैसला नहीं करती है, मिनिमम pension की राशि में बढ़ोतरी नहीं करती है, तो फिर pension धारक फिर से भूख हड़ताल को लेकर यानी कि सरकार को चेतावनी दे रहे हैं। अगर बात करें तो वर्तमान में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के कर्मचारी pension योजना में जो आपको न्यूनतम जो pension मिलती है मिनिमम एक हज़ार रुपये की, जो कि 2014 का संशोधन हुआ था उसके अनुसार आपकी pension जो कि लागू है, जिसमें कि पंद्रह हज़ार रुपये का वैध लिमिट है और अधिकतम pension सात हज़ार पाँच सौ रुपये और न्यूनतम pension आपका एक हज़ार रुपये का मिलता है। लेकिन अब pension धारकों की यह डिमांड है कि जो एक हज़ार रुपये का pension मिलता है उसी जगह मिनिमम pension है जो कि साढ़े सात हज़ार रुपये लागू करे, साथ में डियरनेस अलाउंस का भी pension से उनको फायदा मिले। तो वैसे में आप सभी की मासिक pension की बढ़ोतरी को लेकर एक बार फिर से आप सभी के लिए इस प्रकार की बहुत बड़ी अपडेट सामने आ चुकी है। समिति द्वारा एक मंगलवार को बयान भी जारी किया गया है, उसमें कहा गया कि कर्मचारी pension योजना EPS की जो राष्ट्रीय आंदोलन समिति के नेतृत्व में pension भोगी राष्ट्रीय राजधानी के जंतर मंतर पर दूसरी अनिश्चितकाल भूख हड़ताल शुरू करेंगे, जिसमें कि न्यूनतम pension को एक हजार रुपये से बढ़ाकर के साढ़े सात हजार रुपये करने की मांग सही जो पेंशनर्स की अन्य चार सूत्रीय मांगे उसको लेकर यानी कि फिर से भूख हड़ताल करेंगे।
समिति ने यह भी कहा है कि केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के आश्वासन के बावजूद भी उनकी मांगे अब तक पूरी नहीं हो रही। अब बजट के अंदर पेंशनर्स को उम्मीद है, अगर बजट के अंदर पेंशनर्स की मांगे पूरी नहीं होती हैं तो फिर पेंशनधारक ये कदम उठाने को लेकर मजबूर होंगे। इस तरह की पेंशनर्स ने जानकारी जारी की, सरकार को चेतावनी दी है कि जो सरकार अगर बजट के अंदर पेंशनर्स की मांगे उनको पूरा नहीं करती है, साढ़े सात हजार रुपये की पेंशन के साथ में पेंशनर्स की मांगे कि उन्हें डीए भी मिले और साथ में हायर पेंशन भी मिले। और मेडिकल की सुविधा को बात करें तो यहाँ पर मेडिकल की सुविधा के बारे में तो यहाँ पर मेडिकल का आपको लाभ मिलेगा। जैसा कि यहाँ पर सरकार ने सत्ता में आने से पहले मेडिकल को लेकर ऐलान किया था, लेकिन आपको ये फायदा कब देखने को मिलेगा? जैसे कि अगर आपकी भी एज सत्तर साल हो चुकी है तो आप बुजुर्ग पेंशन धारक हैं तो फिर आपको पाँच लाख रुपए का फ्री में मेडिकल इलाज मिलेगा। यहाँ पर सरकार ने यह ऐलान किया था और राष्ट्रपति के द्वारा भी इस ऐलान को लेकर यानी कि घोषणा की गई है। लेकिन आप बात करें तो आप सभी को इसका लाभ कब देखने को मिलेगा? यहाँ पर आपको बता दें कि बजट के अंदर इसको लेकर घोषणा की जा सकती है, उम्मीद की जा रही है। तो पेंशनर्स के द्वारा मांगा जा रहा है डाटा, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के डेढ़ साल बाद भी पेंशनर्स का डाटा सिर्फ हायर पेंशन के लिए मांगा जा रहा है। तो अब EPFO ने इकतीस मई 2024 तक का समय भी मांगा है, तो यहाँ पर उस समय भी यानी कि वो मांगा वो भी बीत चुका है। तो पेंशनर्स का कहना है कि जो भविष्य निधि EPFO की बात करें तो पर उसका कोई भरोसा नहीं है कि वो कब और कब समय से यानी कि जो पेंशनधारक है उनकी मांगे लंबित पड़ी हैं और पेंशन को लेकर मांग करें तो कितना अब और समय लगेगा। EPFO ने अब चार यानी कि बार समय बढ़ाने की मांग भी कर दी है। तो अब ऐसा लग रहा है कि 2024 में भी लोकसभा चुनाव के बाद भी यह प्रक्रिया लंबित रहेगी और पेंशनर्स है उनकी मांगे ऐसे ही रहेगी। लेकिन यहाँ पर पेंशनर्स को अब एक ही सिर्फ उम्मीद बची है कि या तो सरकार बजट के अंदर पेंशनधारक के उनकी मिनिमम पेंशन की राशि को बढ़ाएगी या फिर पेंशनधारक के अपना भूख हड़ताल है जो कि उन्होंने कहा है कि फिर से हम शुरू करेंगे। तो यहाँ पर अब ये बजट के अंदर आखिरी निर्णय होने वाला है आपकी पेंशन को लेकर। तो वित्त मंत्रालय के द्वारा भी और केंद्र सरकार के द्वारा EPFO के द्वारा समीक्षाएं जारी है, लेकिन कोई आधिकारिक अपडेट नहीं जारी किया कि आपकी पेंशन है जो बजट के अंदर बढ़ाई जाएगी या फिर नहीं। तो पेंशनधारक यही जानना चाहते हैं कि उनकी पेंशन को लेकर आखिर सरकार ऐलान करे। तो वैसे में हायर पेंशन को लेकर बात करें तो हायर पेंशन का भी नया कानून अगर करें यहाँ पर बात की तो यहाँ पर देरी के कारण मौजूदा पेंशन से और अन्य कर्मचारी इस बात को लेकर तनाव में है, क्योंकि वो जानना चाहते हैं कि अगर हायर पेंशन का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया लेकिन पेंशनधारक उनको अभी तक लाभ क्यों नहीं मिला। तो यहाँ पर कर्मचारी पेंशन योजना की अगर बात करें तो अब यहाँ तक चर्चा भी होने लगी है कि अब मौजूदा केंद्र सरकार दोबारा सत्ता में आती है तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं माना जाएगा और केंद्र सरकार हायर पेंशन न देने को लेकर नया कानून बनाएगी। तो यहाँ पर ऐसी खबर आ रही लेकिन इसकी कोई अधिकार के यहाँ पर खबर नहीं मिली है। तो यहाँ पर हायर पेंशन को लेकर भी इस प्रकार की जो अपडेट बताई जा रही तो सेवानिवृत्ति पेंशन श्री नामदेव ने कहा है कि मौजूदा केंद्र सरकार उसके कुछ चटुरकार शुरू से ही पेंशन योजना के खिलाफ रहे हैं, उनका बस चले तो पेंशन बंद कर दे। तो यहाँ पर उनका हमेशा से मान रहा है कि पेंशन है जो एक उपकार है, इसलिए रिटायरमेंट के बाद पेंशन देने की जरूरत नहीं। इस तरह से तर्कों के कारण पुरानी पेंशन भी बंद कर दी तो सेना में पेंशन भी बंद कर दी गई है। अगर मौजूदा केंद्र सरकार इस पर सत्ता में लौटती है तो वह सभी कर्मचारी पेंशन योजनाएं उस योजना को बंद कर सकती है, ऐसी भी अपडेट आ रही है, लेकिन सरकार ने ऐसी कोई घोषणा नहीं की। फिलहाल पेंशन से जुड़े यह मामला लंबित है।
तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी नहीं दी गई pension धारक उनको उच्च pension. आपको बता दें कि उच्च pension को लेकर सुप्रीम कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत सभी साक्ष्य और तर्कों पर विचार करने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी उच्च pension देने का फैसला किया था। फिर भी डेढ़ साल हो गया, यानी कि समय बीत चुका है, लेकिन अभी तक उनको यह लाभ नहीं मिला है। लेकिन उच्च pension शुरू नहीं हुई है pension धारकों की। उन्होंने आवेदन भी किया, लेकिन जबकि इस संबंध में संसद के दोनों सदनों में विपक्षी दलों ने भी संसद जो कि न्यूनतम pension की राशि बढ़ाने में देरी हो रही है, उच्च pension पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले में निर्देशों को शीघ्र लागू करने के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर्मचारी वो कर सकते हैं। अगर उनको बजट के अंदर ये उनकी मांग पूरी नहीं होती है तो केंद्र सरकार को सबक सिखाएँगे pension धारक। इस तरह का कहा है पेंशनर्स ने कि पेंशनर्स की बैठक में विचार विमर्श के बाद सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया है। तो pension को लेकर केंद्र सरकार द्वारा दी जा रही pension की टेंशन को रखते हुए यहाँ पर इस बार की यहाँ पर बता दें कि इसके चलते यानी कि हर एक व्यक्ति के पास जाकर ये बात बता रहे हैं कि किसी तरह से pension को जो मांगे है उनकी pension को लेकर केंद्र सरकार की ओपीएस पर से बहाल की जाए। तो कई राज्यों में विपक्षी की सरकार ने पुरानी pension स्कीम वापस लाने का भी वादा किया था, तो मोदी सरकार इसके यानी पक्ष में नहीं दिखाई देती। जो एनपीएस बनाएगी रिव्यू के लिए जो यानी कमेटी एनपीएस का, वो यहाँ पर कमेटी अब बजट के अंदर अपनी रिपोर्ट दे सकती है। तेईस जुलाई को आखिरी निर्णय हो सकता है इस बजट के अंदर। तो सरकार एनपीएस में गारंटी रिटर्न ऑफर कर सकती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार के कर्मचारियों को pension के रूप में आखिरी सैलरी का पचास फीसदी रकम भी मिलने का दावा किया जा रहा है। मौजूदा स्कीम में बीस से तीस साल तक यानी कि निवेशित रहने वाले कर्मचारियों को अच्छा रिटर्न मिल रहा है। तो विशेष रूप से उन कर्मचारियों को जो कि 2004 के बाद भर्ती हुए हैं। तो रिपोर्ट के मुताबिक टीवी सोमनाथ की अध्यक्षता में जो कमेटी बनाएगी उस कमेटी का भी रिपोर्ट है जो बजट के अंदर आ सकती है और पिछले साल गठित हुई कमेटी का भी रिपोर्ट आने के बाद यानी कि सरकार फैसला करेगी। तो यह रिपोर्ट बजट के अंदर सौंपी जा सकती है, आखिरी निर्णय हो सकता है या फिर pension धारक अपना फिर से यानी कि हड़ताल शुरू करेंगे। तो इस तरह की सरकार को भी pension धारकों ने चेतावनी दी है। तो यहाँ पर ओपीएस और एनपीएस को लेकर इस प्रकार की फिलहाल अपडेट होने वाली और EPS pension की बढ़ोतरी को लेकर केंद्र सरकार ने फिलहाल कोई घोषणा नहीं की। अब लंबित फैसला है, अब बजट के अंदर आखिरी फैसला कहे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है, या तो आपकी pension बढ़ेगी या फिर आप सभी जो pension धारक है उनकी जो आंदोलन को लेकर फिर से यानी कि तैयारी करें। तो यहाँ पर आपको बता दें कि आखिरी निर्णय अब बजट के अंदर होने वाला कि सरकार क्या फैसला लेती है। ओपीएस और एनपीएस में आखिर अंतर क्या होने वाला, क्या कर्मचारी ओपीएस ही चाहते हैं कि पुरानी pension योजना फिर से बहाल हो? तो यहाँ पर कोई कर्मचारी को योगदान नहीं देना होता था, लेकिन एनपीएस में योगदान देना होता है। तो यहाँ पर यही सबसे बड़ा यानी कि कारण है। और यहाँ पर शेयर बाजार के आधार होने पर pension धारक को उनको यानी कि एक फिक्स pension नहीं मिलती। तो इस प्रकार की आज की आपकी pension को लेकर अपडेट होने वाली है।